दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मौसम अपडेट बिहार यूट्यूब चैनल पर। बात करेंगे बिहार के मौसम के बारे में, जिसमें आपको बताएंगे कि आने वाले 24 घंटों के दौरान बिहार का मौसम कैसा रहेगा, कहां पर बारिश होगी, कहां पर मौसम कैसा रहेगा, उसके बारे में आपको ताज़ा रिपोर्ट बताएंगे। यानी कि 30 अप्रैल को बारिश की गतिविधि बिहार के क्षेत्रों पर कहां पर कैसी होने वाली है और आने वाले 24 से 48 घंटों के दौरान बिहार की कई जगहों पर तेज आंधी तूफान और मूसलाधार बारिश की संभावना है, उसके बारे में आपको सटीक जानकारी देंगे। सबसे पहले दोस्तों आपसे निवेदन है, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि बिहार मौसम की सटीक जानकारी आप तक रोजाना पहुंचती रहेगी। और इस वीडियो को लाइक जरूर करें ताकि हमारा मनोबल बना रहे और कमेंट में भी अपने ज़िले का नाम जरूर लिखें। फिलहाल दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो, सबसे पहले अगर हम बादलों की आवाजाही देखें तो बिहार के दक्षिणी पूर्वी भागों के आसपास गया, भोजपुर, साथ में जहानाबाद, राजधानी पटना के भी दक्षिणी पूर्वी भागों के आसपास आज कई जगहों पर बादलों की आवाजाही है। इसका मेन कारण है बिहार के पूर्वी भागों के आसपास बना सर्कुलेशन और एक ट्रपनुमा गतिविधि पूर्वी जो उत्तर प्रदेश के क्षेत्र हैं और कुछ बिहार के दक्षिणी पूर्वी भागों से लगाकर जो बांग्लादेश और झारखंड के उत्तर पश्चिमी क्षेत्र यहाँ तक पहुंच रही हैं। और ट्रप की वजह से बंगाल की खाड़ी और अरब सागर से लगातार नमी वाली हवाएं बिहार, झारखंड और पूर्वोत्तर भारत के राज्यों पर पहुंचने लगी हैं। तो यहाँ पर कई जगहों पर अब मौसम बदलने वाला है और कई जगहों पर काल बैसाखी का प्रकोप देखने को मिलेगा। एक साथ कई जगहों पर अच्छी बारिश की उम्मीद बनी हुई है। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो अभी बिहार के अधिकतर जगहों पर बादलों की आवाजाही है और पश्चिम चंपारण साथ में पूर्वी चंपारण के आसपास के क्षेत्रों पर अभी बारिश की गतिविधि शुरू हो चुकी है या आने वाले 4 से 5 घंटों के दौरान यहाँ पर बारिश की गतिविधि शुरू होने की संभावना है। बाकी बिहार के दक्षिणी पूर्वी भागों के आसपास भी बादलों की आवाजाही है और बिहार के तराई वाले भागों के आसपास भी बादलों की आवाजाही है और अगले कुछ घंटों के दौरान यहाँ पर भी कुछ स्थानों पर हल्की मध्यम बारिश की गतिविधियां हो सकती हैं, जिसमें जो मुख्यतः प्रभावित होने वाले जिले हैं वो बिहार के तराई वाले जिले यानी कि पश्चिम चंपारण से लगाकर पूर्वी चंपारण, साथ में सीतामढ़ी, शिवहर और दरभंगा, मधुबनी, सुपौल, मधेपुरा, अररिया, पूर्णिया, किशनगंज, साथ में भागलपुर और जो बैसाखी के आसपास के क्षेत्र हैं समस्तीपुर, वैशाली और मुजफ्फरपुर, सारण, सिवान, गोपालगंज के क्षेत्रों पर आज रात कुछ स्थानों पर हल्की खंड बारिश की गतिविधि हो सकती है। ज़्यादातर इलाकों पर बादलों की आवाजाही रहेगी। कल दोपहर के बाद यानी कि 30 अप्रैल की दोपहर के बाद गतिविधियां बढ़ जाएगी। कई जगहों पर तेज आंधी तूफान के साथ बारिश की संभावनाएं बनी हुई है। दोस्तों जो बिहार के दक्षिणी पूर्वी भाग है यानी कि यहाँ पर जो जमुई, बांका, मुंगेर, जो खगड़िया के आसपास के क्षेत्र हैं, कुछ जो बेगूसराय, लखीसराय, शेखपुरा और भागलपुर, कटिहार के क्षेत्रों पर भी कुछ स्थानों पर बारिश की गतिविधि कल देर रात के बाद या कल दोपहर के बाद होने की संभावना है और बादलों की आवाजाही आज यहाँ पर बनी हुई है। बाकी बिहार के जो उत्तर पश्चिमी क्षेत्र हैं यानी कि जो गोपालगंज, सिवान, साथ में सारण, बक्सर, भोजपुर, रोहतास, भभुआ और औरंगाबाद, अरवल, जहानाबाद, साथ में गया, पटना, वैशाली, मुजफ्फरपुर के क्षेत्रों पर ज़्यादातर इलाकों पर बादलों की आवाजाही के बीच में मौसम बना रहेगा और 40 और 42 के बीच में तापमान रिकॉर्ड किया जाएगा। अधिकतर जगहों पर तापमान ऐसा ही बने रहेगा। लू की गतिविधियां पिछले 24 घंटों के दौरान देखने को मिली थी, लेकिन आज लू की गतिविधियों में कमी आई है और धीरे धीरे अब लू का प्रकोप बिहार के क्षेत्रों पर कम होगा और बारिश की गतिविधियों में बढ़ोतरी होगी। तो लगातार आपको अपडेट मौसम अपडेट बिहार यूट्यूब चैनल पर मिलती रहेगी। आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में वीडियो को लाइक जरूर करें ताकि हमारा मनोबल बना रहे और कमेंट में भी आपके जिले का नाम जरूर लिखें। फिलहाल दोस्तों मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, thank you.